आज सब्जी में क्या बनाएं, यदि आप भी इस परेशानी से जूझते हैं तो अब मैं आज आपकी एक प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दूंगी। आज हमने बनाई है ये मूंग दाल की वड़ियाँ, जिन्हें बनाकर आप साल भर स्टोर कर सकते हैं और इससे बहुत ही चटपटी और टेस्टी सब्जी मिनटों में बनाकर लंच डिनर में एंजॉय कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो मैंने ये वड़ियाँ बना रखी थी मूंग दाल की, इसका मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो दे चुकी हूँ, आप उसे ज़रूर चेक करें। इन्हें स्टोर करके हम इस तरह से आराम से साल भर रख सकते हैं। तो मैं इसी डिब्बे में से करीब आधी कटोरी से थोड़ा कम ये मूंग दाल की वड़ियाँ ले लूँगी। इसमें हम आराम से तीन से चार लोगों की सब्ज़ी बना सकते हैं। इसे हम यहाँ पे इस तरह से बेलन से रफली क्रश कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। यदि आपकी वड़ियाँ बहुत अच्छी बनकर आती हैं तो ये बहुत अच्छे से क्रश होती हैं। तो आप वड़ी बनाने का वीडियो भी ज़रूर चेक करें। इस तरह से हमने वड़ियों को क्रश कर लिया है। अभी हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसके बाद में इन क्रश को ही मूंग दाल की वड़ियों को, mangodi को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए रोस्ट करना है। ओवर रोस्टिंग से भी क्या होता है कि हमारी सब्ज़ी में अच्छे से नहीं बन पाती है और उसमें काफ़ी अच्छी सी जो कहते हैं ना कि ग्रेवीनेस आती है वो नहीं आएगी। तो ओवर कुक ना करें। अभी हम एक pressure cooker लेंगे। ये झटपट से बनने वाली सब्ज़ी है। तो मैंने तेल गरम कर लिया है, इसमें एक चम्मच जीरा डालें, थोड़ी सी हींग ज़रूर डालें। अभी हम इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पे एक प्याज को बारीक कट कर लिया है। तो एकदम झटपट से बनने वाली सब्ज़ी है फ्रेंड्स। इसे बनाकर आप रियली एंजॉय कर सकते हैं अपने डेली मील को और बहुत ही अमेजिंग सिंपल रेसिपी है। अच्छे से हमें यहाँ पे प्याज को भून लेना है। यदि आपके पास में अदरक लहसुन का पेस्ट है तो आप उसे भी ज़रूर डालें। यहाँ पे मेरे पास नहीं था क्योंकि मैं घर में बनाती हूँ तो मेरा उसका स्टॉक ख़त्म हो गया है अभी। अभी मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी है, साथ ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे। बिल्कुल बेसिक मसाले डालते हैं इसमें जो कि हमारे रेगुलर यूज़ में आते हैं किचन में। अच्छे से इसे हम कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। जब मसाला अच्छे से पक जाएगा, आप देख रहे हैं मसाला काफ़ी अच्छे से भून चुका है। अभी हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे एक टमाटर और साथ ही हम यहाँ पे इसमें डालेंगे एक आलू जिसे मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। अभी इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरह से अच्छे से मसाला हमारा पक जाना चाहिए। इससे बहुत अच्छी फ्लेवर और कलर आता है सब्जी में। तो कुछ सेकंड्स के लिए हमेशा बिना पानी डाले इसे ज़रूर भूनें। एक चम्मच हमने नमक डाल दिया है। उसके बाद में हम यहाँ पे डाल देंगे करीब आधा लीटर पानी, या फिर अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यदि आपको सूखी सब्जी बनानी तो पानी कम डालें, यदि रसेदार बनानी तो पानी ज़्यादा डालें। मैं यहाँ पे मीडियम ग्रेवी वाली सब्जी बनाऊँगी। तो इसे अच्छे से हम बॉईल आने देंगे। उसके बाद में हमने जो रोस्ट की थी mangodi या वड़ी उसे डाल देंगे। एक बार मिक्स कर लें। उसके बाद में pressure cooker का ढक्कन लगा दें और मीडियम फ्लेम पे करीब हम यहाँ पे तीन विसल आने देंगे। तीन से चार विसल में हमारी सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनकर आती है। फ्रेंड्स, अमेजिंग रेसिपी है, सिंपल और क्विक। मैंने जब mangodi और वड़ी का वीडियो दिया था तो काफ़ी लोगों ने कहा था इससे बनने वाली सब्ज़ी की रेसिपी भी ज़रूर देना, तो वही रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपको इस तरह की डेली रूटीन की सब्जियाँ चाहिए तो वह भी कमेंट्स में बताएं। फ्रेश धनिया से गार्निश करें। थोड़ा सा मैंने garam masala डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लें। तैयार है हमारी टेस्टी सब्जी जिसे आप पराठे या रोटी के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको और आपकी फैमिली मेम्बर्स को ये बेहद पसंद आएगी। इस तरह से आप इन्हें यहाँ पर लंच और डिनर में एंजॉय करें। इसी तरह की रेसिपीज़ आपको और चाहिए तो हमें फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक एंजॉय करती हूँ मैं ये टेस्टी mangodi की सब्जी। Thank you.